घर के प्रवेश द्वार पर कोई भी मांगलिक चिन्ह जैसे ही स्वास्तिक या ओम को सिंदूर से बनाएँ। घर में किसी भी कोने में बंद पड़ी हुई घड़ी न लगाएँ। टूटे हुए कांच की चीज़ों को भी घर से बाहर कर दें। पढ़ाई में कम रुचि रखने वाले बच्चों को हमेशा पूर्व की ओर मुख करके अध्ययन करवाएँ, इससे उन्हें लाभ मिलेगा। किचन में जाकर कभी भी रोना नहीं चाहिए, इससे स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। पूजा घर का द्वार हमेशा दो पल्ले वाला ही बनवाना चाहिए। घर में पूजा करते समय कपूर ज़रूर जलाएँ, यह नकारात्मक ऊर्जा को खत्म करके सकारात्मक ऊर्जा लाता है। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाएँ, इससे आर्थिक स्थिति में तेज़ी से सुधार होता है। फिटकरी को काले कपड़े में बांधकर मेन दरवाजे पर टांग दें, परंतु यह किसी को दिखाई नहीं देना चाहिए, इससे घर में कभी भी नज़र नहीं लगेगी। घर में कभी भी कोई भी नल को टपकता हुआ ना छोड़ें, इसे तुरंत ठीक करवाएँ। घर की स्त्री द्वारा प्रातः रोज उठकर मुख्य द्वार पर जल डलवाना चाहिए, इससे घर में माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी। रसोई घर और प्रवेश द्वार एकदम सीध में नहीं होने चाहिए। ऐसा करना संभव न हो तो आप रसोई घर के द्वार पर पर्दा लगवा दें। शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएँ, इससे शनि और मंगल ग्रह शुभ फल देते हैं। घर में सुबह या शाम भजन लगाने से देवताओं का वास बना रहता है, इससे बुरी शक्तियाँ घर के बाहर निकल जाती हैं। उत्तर पश्चिम दिशा में लगे हुए पर्दे का ग्रे कलर को हो तो यह सबसे शुभ माना जाता है। उत्तर दिशा की ओर धातु से बना हुआ कछुआ रखने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। घर के बुजुर्गों की कोई भी तस्वीर कभी भी पूजा घर में नहीं रखनी चाहिए, उनकी तस्वीरें आप दक्षिण दिशा में लगाएँ। घर का मुख्य द्वार कभी भी घर के ठीक बीचों बीच नहीं बनवाना चाहिए। घर में पेंट करवाते समय यह ध्यान रखें कि घर की खिड़कियों को और दरवाज़ों को काला रंग न दिया जाए। रसोई में खाना बनवाते वक्त यह ध्यान में रखना चाहिए कि मुख्य पूर्व दिशा में रहे। घर में रखी हुई विवाह के निमंत्रण पत्रों को कभी भी फाड़ कर नष्ट नहीं करना चाहिए, इससे गुरु और मंगल दोष हो जाता है। तरक्की और सफलता पाने के लिए गंगा जल को पूजा घर में ज़रूर रखना चाहिए। घर में कभी भी जूते चप्पल इधर उधर ना फेंकें, ऐसा करने से ग्रह कलेश बढ़ता है और धन की बर्बादी भी होती है।
vastushastra के अनुसार घर में मोर पंख रखने से बुरी शक्तियाँ घर के अंदर प्रवेश नहीं करती। खाना कभी भी चप्पल या जूते पहनकर नहीं पकाना चाहिए। सीढ़ियों के नीचे कभी भी पुराना सामान रखने के लिए स्टोर रूम नहीं बनवाना चाहिए। घर के किसी भी कोने में दीवार, छत या कोई भी कोना क्षतिग्रस्त न हुआ हो, अगर ऐसा है तो उसे तुरंत ठीक करवाएँ। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो अच्छा।
वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.